हेलो एवरीवन, आज Pram IAS start करने जा रहा है Modern History Of Bihar. बिहार का मॉडर्न हिस्ट्री करेंगे। इसमें आपको जो कंटेंट है वो इंग्लिश में भी दिया गया है, हिंदी में भी दिया गया है और जो मीडियम ऑफ एक्सप्लेनेशन है वो आपका हिंदी ही रहेगा। और इसके अलावा आपको और कोई सोर्स रेफर करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि इसमें आपको काफ़ी कुछ कवर करवा दिया जाएगा। मतलब ये एक कॉम्प्रिहेंसिव कवरेज आप बोल सकते हैं जो आपको इस प्लेटफॉर्म पे दिया जाएगा। सो, आप जो है एंशिएंट हिस्ट्री आपको करवा दी गई है तो वो आप प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं। मेडिवल History Of Bihar भी आपको करवा दिया गया है, वो भी आप देख सकते हैं। और अब ये मॉडर्न हिस्ट्री स्टार्ट हो रही है। सबसे पहले Bihar during the eighteen century, मतलब आपके एटीन सेंचुरी में जो बिहार है उसका स्टेटस क्या है। हम बिहार का ही पढ़ने वाले क्योंकि आपने इंडियन हिस्ट्री तो पढ़ी हुई है, आपने battle of Plassey, battle of Buxar, ये सारी चीज़ें पढ़ी हुई है, बट हम उसमें थोड़ा बिहार ओरिएंटेशन से देखेंगे और हम इन battle of Plassey, battle of Buxar को भी डिस्कस करेंगे। तो अभी हम देखते हैं पहले Bihar during this eighteen century. तो हो क्या रहा था, मुगल रूल जो है वो आपको पता होगा कि औरंगजेब के बाद काफ़ी कमज़ोर हो गए थे और वीक मुगल रूलर्स हमें देखने को मिले थे। और हुआ क्या था कि बहादुर शाह जो होते हैं उनकी जब डेथ हो जाती है, उसके साथ साथ बिहार में भी जो मुगल रूल चल रहा था, हमने जैसे पिछले वीडियो में किया था कि किसको गवर्नर अपॉइंट करा गया है, जो कंट्रोल था मुगल रूल का वो भी खत्म हो जाता है। So with the death of Bahadur Shah, Bahadur Shah के डेथ के साथ साथ जो मुगल कंट्रोल था हमारे बिहार में वो भी खत्म हो जाता है। एंड जो मुगल रूल है उस टाइम पे जो पटना है एक मेजर ट्रेडिंग सेंटर बनकर आया था। तो जब हम मुगल रूल चल रहा था हमारे बिहार में तो जो पटना था वो एक स्ट्रॉन्ग सेंटर बनकर आया था। मतलब पटना में आपको कॉटन टेक्सटाइल के लिए जाना जा रहा था, silk industry, indigo and this saltpetre. तो ये सारी चीज़ों के लिए पटना एक मेजर सेंटर था जिसने जो भी हमारे यूरोपियन कंपनीज हैं, यूरोपियन ट्रेडिंग कंपनीज हैं, उनको अट्रैक्ट करा। इसीलिए जो हमारे पोर्टुगीज़ हैं, जो हमारे डच हैं, इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी या फिर हम बोल सकते हैं फ्रेंच, ये सारे पहले हमारे बिहार में इस रीजन पे अट्रैक्ट होते हैं। छपरा, पटना और मतलब ये जो सराउंडिंग एरियाज हैं पटना के, उन रीजन पे इसी वजह से अट्रैक्ट होते हैं एज अ ट्रेड, मतलब ट्रेड करने के लिए यहाँ पर आते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं जो भी बिहार में पटना की जो प्रॉस्पेरिटी है उससे वो अट्रैक्ट होकर बिहार में एंटर करते हैं और ट्रेड रिलेशंस बनाते हैं। तो सबसे पहले बिहार में कौन आता है? जैसे कि इंडिया में भी सबसे पहले पुर्तगाली और पोर्टुगीज आए थे, हमारे बिहार में भी सबसे पहले पोर्टुगीज आए थे। The first European to enter the Bihar in seventeenth century.
तो ये सेवनटीन सेंचुरी में ही बिहार में आ जाते हैं और ये अपनी जो पहली फैक्ट्री है वो बंगाल के हुगली वाले रीजन पे बनाते हैं। लेकिन अब वहाँ पे उन्होंने फैक्ट्री स्टैब्लिश करी है तो पटना से ट्रेड करने के लिए, क्योंकि पटना तो था एक स्ट्रॉन्ग सेंटर जहाँ पे आपको टेक्सटाइल्स वगैरह, तो जो भी यहाँ के मटेरियल है उसको एक्सपोर्ट करने के लिए वो बंगाल जाते थे, तो ट्रेड डेवलप करने के लिए हमारे पटना में आते थे। तो इस ट्रेडिंग रिलेशन को मेंटेन करने के लिए वो फ्रीक्वेंटली विजिट करते थे हमारे बिहार में। इस और किस माध्यम से बोल सकते हैं, कौन से चैनल से, वाटर चैनल्स, रोड्स, ये सारे मीडियम्स को यूज़ करके जो हमारे यूरोपियंस थे, जो हमारे बिहार में एंटर कर रहे थे, वो आते हैं। इन सब मीडियम को यूज़ करके हमारे पटना में विजिट करते हैं। तो ये पोर्टुगीज़ के बारे में है। उसके बाद जो है हमारे बिहार में एंट्री होती है डच की 1632, मतलब ये सेवनटीन सेंचुरी चल रहा है। डच फैक्ट्री जो है हमारे पटना में बन जाती है। ये हमारे बिहार की बोल सकते हैं पहली फैक्ट्री, क्योंकि पोर्टुगीज़ ने अभी देखा हमने कि पोर्टुगीज़ ने हमारे बिहार में फैक्ट्री स्टैब्लिश नहीं करी, पोर्टुगीज़ ने ट्रेड रिलेशंस बनाए पटना में, लेकिन सबसे पहले एंट्री किसने ली? पोर्टुगीज़ ने ली। डच क्या करती है, पहली फैक्ट्री स्टैब्लिश करती है पटना में 1632। उसके बाद जो मुगल एम्परर हैं औरंगजेब, क्योंकि औरंगजेब की डेथ 1705 टू 7 के आसपास होती है, तो अभी डेट यहाँ पे प्रॉपरली आपको ये वेरी करता है, किसी बुक में 1705 दिया है, किसी में 1707 दिया है, तो आपको ये डेट इंपॉर्टेंट नहीं है कि उनकी डेथ कब हुई है। बट अभी औरंगजेब का रूल चल रहा है 1662 में, तो उसमें ये क्या करते हैं, जो इनको ट्रेड, ये क्या करते हैं, ट्रेडिंग राइट्स दे देते हैं। जो भी डच है, जो डच कंपनी आई है हमारे बिहार में, उनको ये ट्रेडिंग, ट्रेड परमिट बोल सकते हैं या ट्रेडिंग राइट्स दे देते हैं कि वो बिहार, बंगाल एंड उड़ीसा में ट्रेड कर सकते हैं। उनको कुछ बोल सकते हैं, अ, फेवर, फेवर मिला है यहाँ से मुगल रूल से। उसके बाद 1665 में जो हमारे डच ट्रैवलर हैं टेवर्नियर, वो भी आते हैं पटना में। उसके बाद ये छपरा में भी जाते हैं, जहाँ पे बोल सकते हैं हमारे सॉल्ट पेटर का मेजर रीजन है। ये है सारण डिस्ट्रिक्ट में, सारण रीजन, ये जो रीजन है सारण, गोपालगंज, यहाँ पे सॉल्ट पेटर बहुत अच्छे क्वांटिटी में मिलता था, उस टाइम पे भी बहुत अच्छे क्वांटिटी में होता था। तो इसीलिए जो हमारे, क्योंकि ये जो रीजन है यही इनको अट्रैक्ट कर रहा है, तो हमारे जो डच ट्रैवलर थे टेवर्नियर, वो भी उस टाइम पे पटना पे एंटर ले, क्योंकि वो तो मेन सेंटर है, पटना में एंटर लेते हैं। उसके बाद इस रीजन पे सारण डिस्ट्रिक्ट में जाके विजिट करते हैं, वहाँ पे ट्रैवल करते हैं। अब इस सॉल्ट पेटर को लेकर डिस्प्यूट चल रहा होता है फ्रेंच, ब्रिटिश एंड डच के बीच में, मतलब आपके इन तीनों के बीच में इस रीजन को कंट्रोल करने के लिए डिस्प्यूट चल रहा है कि ट्रेडिंग राइट्स जो है सॉल्ट पेटर का उन्हें मिल जाए।
उसके बाद होता क्या है, बैटल ऑफ बेदारा, ये आप पढ़ते हैं इंडियन हिस्ट्री में। बैटल ऑफ बेदारा होता है हमारे डच एंड ब्रिटिशर्स के बीच में। ये 1759 में होता है, जिसमें ब्रिटिशर्स जीत जाते हैं और डच को वो अपने रास्ते से हटा देते हैं। इसके बाद सिर्फ इनका कंट्रोल रहता है। धीरे धीरे आप देखेंगे कि ये जो हमारे ब्रिटिशर्स हैं, ईस्ट इंडिया कंपनी, यही सारे यूरोपियंस में जीत जाते हैं, इसीलिए इन्हीं का रूल चलता है आगे चल के। 1781, 1781 में जो ब्रिटिश कमांडिंग ऑफिसर हैं मेजर हार्डी, इन्होंने क्या करा था, जो डच का वेयर हाउस था पटना में उसको कैप्चर कर लिया। देखिए अब ब्रिटिशर का देखिए कि पहले तो ये बेदारा में इनको हरा देते हैं, उसके बाद इनका एक वेयर हाउस कैप्चर कर लेते हैं, क्योंकि देखिए डच को हरा दिया तो कुछ पार्ट्स रह गए थे डच के पास जहाँ पे वो अपनी फैक्ट्रीज को कंट्रोल कर रहे थे, तो उनका एक वेयर हाउस था पटना में जिसको वो कैप्चर कर लेते हैं, लेकिन 1784 में इन्हें वापस दे देते हैं, क्योंकि वैसे ही इन्होंने अपनी पोजीशन इतनी स्ट्रेंथन कर ली थी कि इन्हें अब इन छोटे-छोटे चीज़ों को कैप्चर करने की ज़रूरत नहीं थी, उन्होंने डच को ये वापस दे दिया था। अब है फ्रेंच इन बिहार। फ्रेंच बाद में आते हैं, ये भी ट्रेड रिलेशंस बनाते हैं बिहार के साथ, मतलब सब आपके बंगाल रीजन में जाते हैं, उसके बाद ये बिहार में ट्रेड रिलेशंस बनाते हैं। लेकिन इनका क्या था, डच कंपनीज के साथ स्ट्रगल चल रहा था, क्योंकि सॉल्ट पेटर को लेके, क्योंकि Dutch companies, English companies, French companies salt petre पे कंट्रोल कर रहे थे। पर अभी आपने देखा कि यहाँ पे जो इनके एक वेयर हाउस था पटना में, उस पे है। ऊपर से अगर आप ये देखेंगे कि जो डच कंपनीज है उनका इंटरेस्ट सॉल्ट पेटर में ज़्यादा है, तो अब इसको लेकर फ्रेंच और डच के बीच में भी स्ट्रगल चल रहे थे। इन्होंने क्या करा, अपना एक वेयर हाउस इन्होंने भी पटना में बनाया 1734 में। अब होता क्या है, बैटल ऑफ प्लासी होता है 1757 में। उसके बाद जो ये ईस्ट इंडिया कंपनी है, ये जो जनरल ऑफ बिहार जो उस टाइम पे पटना पे होता है उनको एक्सपेल कर देती है और ये जो वेयर हाउस है उसको कैप्चर कर लेती है। अब इससे मतलब देखिए वैसे तो इनके और भी बैटल्स चल रहे होते हैं इंडिया लेवल पे, लेकिन यहाँ पे ब्रिटिश इनसे ये सब कंट्रोल छीन कर फ्रेंच कंट्रोल का जो है वो बिल्कुल ख़त्म कर देती है। मतलब ये पटना, ये वेयर हाउस पे जो भी कंट्रोल होता है वो सब कुछ एंड कर देती है। उसके बाद आते हैं डेन्स, डैनिश, डैनिश इन बिहार। इन्होंने अपनी एक फैक्ट्री हमारे बिहार में बनाई थी 1774। ये भी सॉल्ट पेटर को प्रोसेसिंग उनकी, इसकी प्रोसेसिंग के लिए बनाई गई थी। कहाँ पे? नेपाली कोठी, पटना। सो ये कुछ फैक्ट्स हैं जो आपको याद रखना है और ये आपको हिंदी में प्रोवाइड किया गया है। उसके बाद अब हम ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में पढ़ेंगे। ईस्ट इंडिया कंपनी ही है जो सारे यूरोपियंस में से बोल सकते हैं जीत कर आती है और अपना जो कंट्रोल है वो पूरे इंडिया में फैलाती है। तो East India Company in Bihar, अब जो है सारे यूरोपियंस चले गए, अब हम बस ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में ही पढ़ेंगे। इन्होंने अपनी जो फैक्ट्री है 1620 मतलब सेवनटीन सेंचुरी में ही ओपन करी थी आलमगंज पटना में, लेकिन अगले ही साल इसको बंद कर दिया जाता है।
अब ये भी किस लिए, देखिए आप देखेंगे सॉल्ट पेटर के लिए। तो ये जो सॉल्ट पेटर है बहुत डिमांड में था। सॉल्ट पेटर को लेकर डच और फ्रेंच के बीच में भी चल रहा है, फिर उसके बाद यहाँ पे ईस्ट इंडिया कंपनी में भी चल रहा है। तो आप ये देखेंगे इसको लेके काफ़ी ये डिमांड में था, तो इसको लेके इश्यूज होते हैं। तो ये अपनी फैक्ट्री काफ़ी पहले ही बना देते हैं 1620 में, लेकिन बाद में 1621 में ही बंद कर देते हैं। 1651 में ये जो अपनी फैक्ट्री है गुलजार बाग, वहाँ पे ओपन करते हैं। और जो कि ये अभी बात करें इस प्रेजेंट टाइम में गुलजार बाग क्या है, एक प्रिंटिंग प्रेस है, मतलब इसको गवर्नमेंट प्रिंटिंग प्रेस में चेंज कर दिया गया है। अब हम देखेंगे बैटल ऑफ प्लासी। ये जो बैटल ऑफ प्लासी है ये होता बंगाल में है, लेकिन ये उस टाइम पे बंगाल बिहार सब एक तरीके से बोल सकते हैं, सब पे कंट्रोल था ईस्ट इंडिया कंपनी का, तो कहीं ना कहीं इससे इम्पैक्ट होता था। तो ये जो बैटल ऑफ प्लासी है ये हुआ था बंगाल में। इसके बाद जो बैटल ऑफ बक्सर होता है वो हमारे बिहार में होता है। तो अभी हम देखेंगे कि हम बंगाल से बिहार में कैसे हुआ था ये सब कुछ। पहले है बैटल ऑफ प्लासी, ये होता कहाँ पे है? ये होता है 1757 में, और ये होता है पलाशी। ये पलाशी रीजन है एक्चुअली, ये वेस्ट बंगाल में एक रीजन है और ये भागीरथी रिवर के ईस्ट में है ये रीजन। तो जो हमारी भागीरथी रिवर है उसके ईस्ट में ये रीजन है जहाँ पे ये होता है। उस टाइम पे जो आ, हमारे बंगाल के नवाब कौन होते हैं, सिराजुद्दौला ये होते हैं। ये जो है ग्रैंडसन होते हैं अलीवर्दी खान के, तो उनकी डेथ के बाद ये सक्सीड करते हैं 1756 में। इनको ना काफ़ी सारी चीज़ें होते हैं जिसकी वजह से ये ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ कॉन्फ्लिक्ट में होते हैं, मतलब बहुत सारे इश्यूज जो हैं वो चल रहे होते हैं, जैसे रैम्पेंट मिसयूज ऑफ ट्रेड, मतलब जो भी उनको trade privileges, rampant misuse of trade permits बोल सकते हैं, rampant misuse of trade privileges, मतलब जो हमें मुगल एम्परर ने, जैसे एक हमें फर्रुख सियार फरमान याद है, तो ये जो फरमान है इससे काफ़ी ज़्यादा बोल सकते हैं जो हमारी कंपनीज है उन्हें ट्रेडिंग परमिट्स दिए गए थे, काफ़ी अच्छे बोल सकते हैं फरमान्स दिए गए थे। तो उसका ये क्या करती थी कंपनी, वो तो फॉलो कर ही रही है, साथ के साथ उसको मिसयूज़ करने लगते थे। तो ये जो मिसयूज़, करप्शन, ये सब देखने को मिल रहा है, तो इससे काफ़ी ज़्यादा परेशान हो गया था हमारे नवाब ऑफ बंगाल सिराजुद्दौला। तो पहला रीज़न तो ये है। उसके बाद ये है बंगाल, बंगाल के नवाब, लेकिन इनसे बिना पूछे ये जो कैलकटा है उसको फोर्टिफाई कर देते हैं, चारों तरफ इसे बाउंड्री बना देते हैं विदाउट द नवाब्स परमिशन। अब इसकी वजह से उनको थोड़ा इग्नोरेंस फील होता है क्योंकि वो वहाँ के नवाब हैं, उनसे बिना पूछे सारा काम कर रहे हैं। तो ये क्या करते हैं, उस टाइम पे ये कैलकटा जाते हैं और जो फोर्ट विलियम है जो उन्होंने बनाया होता है उसको कैप्चर कर लेते हैं। उसके बाद एक ब्लैक होल ट्रेजिडी होती है जो कि हमारे ये जो नवाब ऑफ बंगाल हैं वो करते हैं, जिसकी वजह से काफ़ी सारे हमारे जो प्रिजनर्स होते हैं, बोल सकते हैं काफ़ी लोगों को इन्होंने उसके अंदर इस छोटे से रूम में बंद कर रखा था, काफ़ी सारे ब्रिटिशर्स को बंद कर रखा जिसकी वजह से उनकी डेथ हो जाती है। और इसके बाद इस चीज़ को देखते हुए बाद में आते हैं रॉबर्ट क्लाइव। रॉबर्ट क्लाइव जो है इस चीज़ से थोड़ा गुस्सा हो जाते हैं या फिर इनके बीच में थोड़ा टसल चलने लगता है इन दोनों के बीच में इस चीज़ को लेकर। ये कराते हैं ब्लैक होल ट्रेजेडी, तो ये बाद में आते हैं और फिर ये एक बोल सकते हैं बैटल ऑफ प्लासी। ये वैसे बैटल होती ही नहीं है, ये एक तरीके से कॉन्स्पिरेसी होती है, तो ये चीज़ करते हैं। तो रॉबर्ट क्लाइव जो है एक कॉन्स्पिरेसी रचते हैं, उनके ही बोल सकते हैं मतलब हमारे जो नवाब है उनके अंडर ही काफ़ी लोग जो थे जो इनसे खुश नहीं थे उनको इंक्लूड करके ये ये कॉन्स्पिरेसी रचते हैं। तो रॉबर्ट क्लाइव जो है इस कॉन्स्पिरेसी साइन करते हैं मीर जाफ़र के साथ, जो उनके कमांडर इन चीफ होते हैं। अब आप यहाँ देखेंगे कि fifty thousand soldiers fifty thousand soldiers जो हैं वो नवाब के हैं और तीन हज़ार बस हैं आर्मी रॉबर्ट क्लाइव की। तब भी आप देखेंगे कि रॉबर्ट क्लाइव यहाँ पे जीत जाते हैं, क्योंकि ये होती है कॉन्स्पिरेसी। जो ये पचास हज़ार सोल्जर्स और मीर जाफ़र है वो तो बैटल पे पहुँचते ही नहीं हैं, नवाब को मारते हैं मीर जाफ़र के बेटे मीर मिरन। तो इन्हें मतलब इस कॉन्स्पिरेसी से मारा जाता है। और उसके बाद रॉबर्ट क्लाइव ने एग्रीमेंट किया होता है कि अगर हम इस नवाब को मार देते हैं तो उसके बाद ये जो मीर जाफ़र को नवाब बना देते हैं। तो आप देखेंगे कि मीर जाफ़र को नवाब बना दिया जाता है, गवर्नर ऑफ बंगाल नहीं, नवाब ऑफ बंगाल, वैसे गवर्नर उस टाइम बोला जा रहा है, नवाब ऑफ बंगाल उन्हें अपॉइंट किया जाता है बाय रॉबर्ट क्लाइव। लेकिन उसके बाद ये होता है कि फिर ये जो है हमारी जो ईस्ट इंडिया कंपनी, ये मीर जाफ़र से काफ़ी सारे मतलब पैसे पे पैसा, रेवेन्यू सब कुछ मांगने लगती है, जो बोलती जाती है ईस्ट इंडिया कंपनी मीर जाफ़र को देना पड़ता है एज पर दी अग्रीमेंट। तो ये काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। उसके बाद 1760 में क्या होता है, ईस्ट इंडिया कंपनी देखती है कि ये हमारी बात अब नहीं सुन रहे हैं, तो ये अपॉइंट करती है मीर कासिम को। मीर कासिम बोल सकते हैं उनमें से काफ़ी एबल रूलर थे, काफ़ी अच्छे थे, मतलब जो अपना खुद का ब्रेन यूज़ करते थे, मतलब इनका मीर जाफ़र की तरह नहीं थे कि सारी बात मान ली, तो ये खुद के डिसीजंस भी लेते थे। तो ये भी देखते थे कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी है वो काफ़ी ज़्यादा एक्सप्लॉइट कर रही है उनके रीजन को, मिसयूज़ कर रही है। तो ये इनसे ईस्ट इंडिया कंपनी से तंग आकर जो कैपिटल होता है मुर्शिदाबाद बंगाल से मुंगेर बिहार में शिफ्ट कर देते हैं, जिससे कि जो हमारी ईस्ट इंडिया कंपनी है उसका कंट्रोल थोड़ा कम हो जाए। तो इसकी वजह से डिफरेंसेस आ जाते हैं मीर कासिम और हमारे जो ईस्ट इंडिया कंपनी है उनके बीच में। उसके बाद ये क्या करते हैं, एक इनके बीच में बैटल होता है, मतलब ये जो है मीर कासिम अब थोड़ा सा इग्नोर करने लगी थी ईस्ट इंडिया कंपनी को, कैपिटल को भी शिफ्ट कर दिया, मतलब काफ़ी परेशान हो गई थी ईस्ट इंडिया कंपनी से। तो अब इनके बीच में डिफरेंसेस हो गए क्योंकि मीर कासिम उनकी बात सुनते नहीं थे। तो एक बैटल हुई छोटी सी।
बैटल ऑफ उदवनला ये 1763 में होती है। आप देखेंगे बैटल ऑफ बक्सर से भी एक छोटी सी, उससे पहले भी एक छोटी सी बैटल होती है जिसमें जो ब्रिटिशर्स हैं वो मीर कासिम को हरा देते हैं और ये मारूफगंज, कर्नलगंज जो एरियाज हैं पटना के, उनको कैप्चर कर लेते हैं। मतलब आप देखेंगे जो बिहार पे उन्होंने बिहार पे अब कैप्चर करना शुरू कर दिया, मतलब बंगाल पे थे ही, लेकिन ये जो बैटल ऑफ उदवनला होता है इसमें मीर कासिम को हरा के ये एरियाज कैप्चर कर लेते हैं। तो मीर कासिम को समझ में आ जाता है कि अब ज़्यादा देर तक ये लड़ाई नहीं चलेगी, मतलब वो ज़्यादा कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। इसी वजह से वो हेल्प के लिए जाते हैं नवाब के पास, साथ ही साथ हमारे जो मुगल रूलर होते हैं उस टाइम शाह आलम सेकंड, उनके पास। और उसके बाद यहाँ पे होता है बैटल ऑफ बक्सर। तो अभी यहाँ पे क्या है कि आप देखेंगे उसके बाद जो मेजर एडम्स होते हैं और मेजर नॉक्स, ये भी मुंगेर और पटना को कंट्रोल कर लेते हैं। तो पहले तो पटना के कुछ एरियाज को कंट्रोल किया, उसके बाद कुछ एरियाज मुंगेर के कंट्रोल करे। तो इसी वजह से जो हमारे मीर कासिम हैं वो नवाब के पास चले जाते हैं या बोल सकते हैं अवध चले जाते हैं। अब जो हमारे मीर कासिम हैं वो अवध चले जाते हैं। उसके बाद एक कॉन्फेडरेसी, एक बोल सकते हैं अलायंस बनाते हैं। ये बनाते हैं नवाब ऑफ अवध, जो अवध के नवाब हैं उनके साथ, साथ ही साथ जो हमारे मुगल एम्परर हैं उस टाइम पे शाह आलम सेकंड, उनके साथ, और ये खुद रहते हैं। तो इन तीनों की जो अलायंस होती है, ये आप देखेंगे अवध के नवाब हैं, ये तो पूरे इंडिया के मुगल एम्परर हैं, इनके साथ बनाते हैं और ये सोचते हैं कि हम तीनों मिलके ब्रिटिश को हरा देंगे और सबको यही लगता है। लेकिन ये जो बैटल है बैटल ऑफ बक्सर, ये होती है twenty second October 1764। This date is important. And ये जो है ईस्ट इंडिया कंपनी और इस कॉन्फेडरेसी और ये जो कंबाइंड आर्मी है इनके बीच में होती है। ईस्ट इंडिया कंपनी को लीड कर रहे होते हैं हेक्टर मुनरो, और यहाँ ये जो कंबाइंड आर्मी है ये इन तीनों की रहती है, जिसमें कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी है वो जीत जाती है। और ये बोल सकते हैं एक डिसिसिव बैटल है, क्योंकि यहाँ पे जो मुगल एम्परर है उसे तक हरा दिया गया है। अब इस बैटल के बाद दो अलग-अलग ट्रीटीज साइन होती हैं। ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद, तो एक ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद साइन होती है शाह आलम सेकंड के साथ, ये सब आप इंडियन हिस्ट्री में पढ़ते हैं। उसके बाद एक साइन होती है नवाब ऑफ अवध शुजाउद्दौला, इनके साथ। तो ये 12 अगस्त को पहले शाह आलम सेकंड के साथ ट्रीटी साइन करते हैं, उसके बाद 16 अगस्त को ये शुजाउद्दौला द नवाब ऑफ अवध उनके साथ साइन करते हैं। अभी हम इनके डिटेल्स देखेंगे। पहले हम ये देख लें कि इसका सिग्निफिकेंस क्या है, क्यों ये बैटल ऑफ बक्सर इतना इंपॉर्टेंट है। इसका सिग्निफिकेंस ये है, देखिए पहले जो हुआ था बैटल ऑफ प्लासी, तो बैटल ऑफ प्लासी जो था ये बोल सकते हैं कि एक तरीके से कॉन्स्पिरेसी था, तो इसको ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं दे रहे थे कि इन्होंने षड्यंत्र रचकर हमारे इंडिया के रूलर्स को हराया। लेकिन ये जो बैटल ऑफ बक्सर है ये तो फुल फ्लेज्ड बोल सकते हैं वॉर था। इसमें जब ये हमारे मुगल एम्पायर हार जाते हैं तब हमें पता चलता है कि ईस्ट इंडिया कंपनी अब धीरे-धीरे स्ट्रांग हो गई है और ये पूरे कंट्री में अब अपना सुप्रीमेसी फैलाने वाली है। अब इसके बाद क्या होता है, जिस वॉर के बाद जो मीर जाफर है वापस से उनको नवाब बना दिया जाता है।
तो ये जो पहली ट्रीटी है जो मुगल रूलर के साथ साइन होती है शाह आलम सेकंड, इसमें ये बोलते हैं कि आप हमें दीवानी राइट्स दीजिए बंगाल, बिहार एंड उड़ीसा की, हम आपको इसके बदले 26 लाख रुपीस देंगे। अब जो मुगल रूलर थे वो थे वीक, उनके पास पैसे नहीं थे, उनको उनको ये 26 लाख रुपए मिल रहे हैं, तो उन्होंने बोला ठीक है हम आपको बंगाल, बिहार एंड उड़ीसा के दीवानी राइट्स दे देते हैं। अब इसके बाद ये जो ईस्ट इंडिया कंपनी है, अब वो बोलती है कि हमें आपसे 53 लाख रुपीस और चाहिए। हमें इसलिए चाहिए क्योंकि हम इन रीजन को जब गवर्न करेंगे, हम इन रीजन पे जब ये जो राइट्स हैं ये आ, ये फॉलो करेंगे, या फिर ये जो निज़ामत फंक्शन है वो जब हम करेंगे, मतलब military defence, police police and administration of justice, ये सारी चीज़ें जब करेंगे तो इस पर खर्च आएगा, तो इसके लिए आप हमें 53 लाख दीजिए। तो अब बताइए यहाँ पे सिर्फ मुगल रूलर को ही पैसे देने पड़े। ईस्ट इंडिया कंपनी ने बोला आपको हम 26 लाख देंगे, आप हमें दीवानी राइट्स दिए। उसके बाद बोलते हैं ये दीवानी राइट्स करने के लिए, मतलब जब हम इनका कंट्रोल करेंगे या फिर जो भी हमें निज़ामत फंक्शंस यहाँ पे करेंगे, उसके लिए हमें 53 लाख रुपीस आप दीजिए। उसके बाद जो दूसरी ट्रीटी साइन होती है वो होती है शुजाउद्दौला के साथ। इसमें ये बोलते हैं इलाहाबाद एंड कारा वाला रीजन आप हमें दे दीजिए, मतलब ये जो है मतलब इनडायरेक्टली ईस्ट इंडिया कंपनी नहीं देती है, ये जो इलाहाबाद और कारा रीजन है शुजाउद्दौला से लेके ये मुगल रूलर को ये रीजन दे देती है। उसके बाद इससे डिमांड करती है पचास लाख रुपए और फिफ्टी लाख रुपीस डिमांड करती है कि हमें वॉर इंडेमनिटी के लिए इतने पैसे चाहिए। तो ये जो है नॉर्मल सा इनके बीच में अग्रीमेंट होता है, ज़्यादा डिटेल में यहाँ पे नहीं देख रहे हैं क्योंकि ये चीज़ें आप इंडियन हिस्ट्री में पढ़ते हैं। अब उसके बाद यहाँ पे है ईस्ट इंडिया कंपनी ले आती है डायआर्की सिस्टम। ये जो डायआर्की है इसमें ये होता है कि जो एडमिनिस्ट्रेशन है अब दो लोग रन करेंगे, अब सिर्फ जो हमारे नवाब हैं वो नहीं करेंगे। मतलब दीवानी राइट्स तो चली गई ईस्ट इंडिया कंपनी के पास, जो भी रेवेन्यू वगैरह कलेक्ट करना है वो सब ईस्ट इंडिया कंपनी कंट्रोल करेगी, जो भी मिलिट्री है एटसेट्रा। निज़ामत फंक्शंस मतलब एडमिनिस्ट्रेशन वाला काम, ये जो निज़ामत वाला फंक्शंस है वो करेगी हमारे नवाब। मतलब एक तरीके से बोल सकते हैं कि ज़्यादा पार हमारे ईस्ट इंडिया कंपनी के पास चली गई। तो ये जो पोस्ट ऑफ डेप्यूटी गवर्नर है बनाया जाता है, अब ये बिहार का देख रहे हैं तो ईस्ट इंडिया कंपनी यहाँ पे एक डेप्यूटी गवर्नर का पोस्ट बनाती है बिहार को एडमिनिस्टर करने के लिए, और रॉबर्ट क्लाइव जो है वहाँ पे इस पोस्ट पर शितब राय को अपॉइंट कर देते हैं। यहीं से हमारी बिहार का बोल सकते हैं हिस्ट्री जो है मॉडर्न हिस्ट्री थोड़ा बहुत स्टार्ट होता है। तो पहले जो है डेप्यूटी गवर्नर शितब राय को अपॉइंट किया जाता है एज अ बोल सकते हैं डेप्यूटी दीवान ऑफ बिहार। उसके बाद क्या होता है 1766 में एक काउंसिल भी अपॉइंट करी जाती है एडमिनिस्ट्रेशन को कंट्रोल करने के लिए, जिसमें शितब राय भी होते हैं, हमारे जो ये डेप्यूटी दीवान हैं, धीरज नारायण भी होते हैं, सैमुअल मिडल्टन भी होते हैं। बिहार को एक तरीके से वॉच टावर की तरह ट्रीट किया जाता है। एक्चुअली जो मराठाज हैं उनका इन्वेजन हो रहा था नॉर्थ की तरफ, वो नॉर्थ की तरफ आ रहे थे, तो यहाँ पे जो बिहार का वेस्टर्न पार्ट है वहाँ पे इनके उनका डर था कि मराठाज यहाँ से अटैक कर सकते हैं, तो इन्होंने बिहार को एज अ वॉच टावर की तरह ट्रीट करा। मतलब यहाँ पे आपको बोल सकते हैं कि कर्नल स्मिथ को सासाराम में पोस्ट कर दिया कि वो जो मराठाज हैं उनकी मूवमेंट को ट्रैक कर सके और खबर दे सके। तो ये एक तरीके से बिहार को वॉच टावर की तरह ट्रीट करा गया और वहाँ बंगाल को सेफ रखा गया कि हम मराठाज से अपने जो भी इनके फैक्ट्रीज हैं, जो भी इनका कंट्रोल है उसे प्रोटेक्ट कर सकें और उनका दबदबा बना रहे, वो अपने एडमिनिस्ट्रेशन को अच्छे से रन करते रहें। अब शितब राय की जब डेथ होती है तो वो जो दीवान की जो पोस्ट है वहाँ पे अपॉइंट करे जाते हैं उनके बेटे कल्याण सिंह, और दो नायब दीवान्स को अपॉइंट किया जाता है, ख्याली राम एंड सांधू राम। 1770 में एक रेवेन्यू काउंसिल ऑफ पटना है उसको बनाई जाती है, लेकिन बाद में 1781 में ये जो रेवेन्यू काउंसिल ऑफ पटना है इसको एक रेवेन्यू चीफ ऑफ बिहार के पोस्ट से रिप्लेस कर दिया जाता है। इसके बाद दो साल बाद ही 1783 में बिहार में आती है फेमाइन, बंगाल में भी फेमाइन चलता है तो बिहार में भी आती है फेमाइन। तो वॉरेन हेस्टिंग्स इस फेमाइन को कंट्रोल करने के लिए ऑर्डर करते हैं कि एक डोम शेप्ड ग्रेनरी बनाई जाए पटना में, जिसे हम गोलघर से जानते हैं। तो ये जो गोलघर है जो आप पटना में देखते हैं, ये बेसिकली फेमाइन से बचाने के लिए बनाया गया था कि फेमाइन ना हो, ये जो भुखमरी वाली कंडीशन है वो ना हो, यहाँ पे ग्रेन्स को स्टोर किया जाए। और यहाँ पे एक छोटा सा आउटलेट भी दिया जाता था जिससे कि गैसेस रिलीज हो। तो आप जब हमने अभी करंट अफेयर पढ़ा था तो उसमें देखा था कि यहाँ से हमारे वर्कर्स जाते थे और फिर ऊपर से जाके जो भी बैग्स हैं, जो भी इनका ग्रेनरी उसे ड्रॉप करते थे, इस तरीके से था। और अभी इस पर रेनोवेशन का काम हुआ है, इसको बोल सकते हैं प्रोटेक्टेड साइट की तरह ट्रीट करा गया है। इसका जो कंस्ट्रक्शन है वो 28 जुलाई 1786 को ही कंप्लीट कर दिया गया था। तो ये फेमाइन से रिलेटेड मतलब ये ऑर्डर करा था 1783 में और ये तीन साल में ही बन के तैयार हो गया था। तो इससे रिलेटेड यही फैक्ट है। और ये डिज़ाइन किसने करा था? जॉन गार्स्टन, ये इंपॉर्टेंट है। सो आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद आप ये फैक्ट यहाँ पे देख सकते हैं जो भी आपका ये हिंदी में है। तो अभी हमने यहाँ पे battle of Plassey, battle of Buxar, ये सारी चीज़ें कर ली हैं। अब कुछ नॉर्मल सा फैक्ट देखते हैं। देखिए जो हमारा बैटल ऑफ प्लासी है, जो हमने देखा अभी वेस्ट बंगाल में, इससे पहले हमारे इंडिया में कर्नाटिक वॉर्स चल रहा था। ये जो कर्नाटिक वॉर्स था इसमें जो है ब्रिटिश की बहुत ही ज़्यादा पार, मतलब ब्रिटिश ने यहाँ पे फ्रेंच को हराकर अपना एक सुप्रीमेसी स्टैब्लिश कर लिया था, जिससे मतलब जो भी ट्रेडिंग था ना, ट्रेड, उस पर ब्रिटिश का बोल सकते हैं सुप्रीमेसी था, जिससे ब्रिटिश को बहुत सारे पैसे आने लगे थे, बहुत सारा रेवेन्यू आने लगा था। तो जब उसके पास रेवेन्यू आ रहा है तो वो अपनी आर्मी को स्ट्रॉन्ग करेगा, और जब उसकी आर्मी पे मतलब अपनी आर्मी पे खर्च करेगा तो उसके बाद ये जो आर्मी है ये तीन हज़ार सी आर्मी पचास हज़ार की आर्मी के लिए काफ़ी थी। तो इसी वजह से यहाँ पे वैसे तो एक कॉन्स्पिरेसी था, लेकिन इसके आगे आप बैटल ऑफ बक्सर भी तो देख रहे हैं। बैटल ऑफ बक्सर में भी अब देखिए यहाँ पे कॉन्स्पिरेसी के बाद भी मीर जाफर जब अपॉइंट होते हैं तब भी बहुत पैसा आता है। अब ये पैसा वो यूज़ करते हैं फिर से आर्मी के ऊपर और इस बैटल ऑफ बक्सर में हरा देते हैं। तो आप यहाँ देखेंगे मेन रीजन उनकी आर्मी थी, आर्मी पे इतना खर्च हुआ, आप यहाँ देख सकते हैं। तो ये जो कर्नाटिक वॉर्स था इसने क्या करा, आ, मतलब आप यहाँ देखिए पहले कर्नाटिक वॉर्स। तो अगर हम बात करें ये कर्नाटिक वॉर्स, इसने स्टैब्लिश करा British supremacy in India, British supremacy in trade बोल सकते हैं। तो ट्रेड में इनकी सुप्रीमेसी बना दी। उसके बाद ये जो बैटल ऑफ प्लासी है, ये जो हमने भी देखा, इसने ब्रिटिश एम्पायर को मतलब बोल सकते हैं फाउंडेशन रखा, foundation of British empire in India. तो फाउंडेशन ऑफ ब्रिटिश एम्पायर, तो हम यहाँ देखेंगे बैटल ऑफ प्लासी। उसके बाद है बैटल ऑफ बक्सर। अब ये था decisive battle. Battle of Plassey तो हम लोग जैसे बोलते हैं कि कॉन्स्पिरेसी था, लेकिन बैटल ऑफ बक्सर तो एक डिसिसिव बैटल है। ये डिसिसिव बैटल है, यहाँ पे पता चल गया कि अब हमारे अगले बोल सकते हैं काफ़ी सालों तक कौन रूल करने वाला है, ईस्ट इंडिया कंपनी। इन्होंने ये जो बैटल है इसने ब्रिटिश को एक बोल सकते हैं मास्टर्स ऑफ बंगाल बना दिया। उनके पास, उनको पता था कि वो कैसे हरा सकते हैं हमारे इंडियन रूलर्स को, उनके पास बहुत सारे पैसे थे। तो एंड इसके बाद इनको ना, इसके बाद great power of northern India बनने से कोई नहीं रोक सका और इसके बाद इन्होंने काफ़ी सालों तक हमें एक्सप्लॉइट करा और रूल करा। तो हम इसके बाद जो करेंगे वो हमारा होगा 1857 का रिवोल्ट। तो ये जो 1857 का रिवोल्ट है ये हम नेक्स्ट वीडियो से स्टार्ट करेंगे। मतलब आप देखेंगे ये एक तरीके से बोल सकते हैं इंट्रोडक्शन था, लेकिन इंपॉर्टेंट तो ये भी था क्योंकि इसमें आपने पढ़ा गोलघर के बारे में, इसने आपने पढ़ा जो battle of Plassey, battle of Buxar, उसमें कौन कौन से इंडियन रूलर्स बोल सकते हैं हमारे बिहार के रूलर्स, नॉट इंडियन रूलर्स, हमारे बिहार के किनको दीवान, डेप्टी दीवान अपॉइंट करा गया। और ऊपर से आपको battle of Plassey, battle of Buxar भी इंपॉर्टेंट है, तो ये आप देखेंगे। लेकिन इसके बाद वाले चैप्टर्स ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मतलब रिवोल्ट ऑफ 1857 जिसमें आप कुंवर सिंह का रोल को पढ़ते हैं, तो ये सारी चीज़ें ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। रिवोल्ट के बाद जब गांधी जी के, मतलब इसके बाद तो काफ़ी चीज़ें, आईएनसी का फॉर्मेशन देखते हैं, उसके बाद आप ये बोल सकते हैं काफ़ी सारी यहाँ पे प्री आईएनसी कांग्रेस और एसोसिएशंस भी आप पढ़ते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको मॉडरेट्स, एक्सट्रीमिस्ट और जो भी हमारे आईएनसी की मीटिंग्स होती हैं बिहार में उनको भी पढ़ते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप देखते हैं आपका चंपारण मूवमेंट होता है, फिर आपका यहाँ पे non cooperation movement, civil disobedience movement and quit India movement, ये सारे मूवमेंट होते हैं। और तो ये सारा आपका बिहार का क्या रोल था इन सब में, ये हम पढ़ेंगे। मतलब हम इंडियन हिस्ट्री की तरफ कम जाएंगे, हम बिहार हिस्ट्री की तरफ ज़्यादा जाएंगे। So if you find this video helpful, do like this video and share it to your friends. Thank you.